Brought to you by V-Guard, co-powered by Sensodyne and Vimal. Bolo Zubaan Kesari.
बात ज्यादा पुरानी नहीं है, मुश्किल से चौबीस घंटे हुए होंगे बसपा को ये कहते हुए, ये क्लैरिफिकेशन देते हुए कि जौनपुर से बसपा अपना प्रत्याशी नहीं बदलने वाली है। मतलब जौनपुर से बसपा Dhananjay Singh की पत्नी श्रीकला रेड्डी का टिकट नहीं काटने वाली है। लेकिन सुबह होते होते छह मई की तारीख होते होते इस पर ठप्पा लग गया है, खबर की पुष्टि हो गई है कि श्रीकला रेड्डी जौनपुर से बसपा की प्रत्याशी नहीं होंगी। अब बसपा ने श्याम सिंह यादव को यहां से प्रत्याशी, अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। आज जौनपुर में नामांकन की आखिरी तारीख है। इससे पहले मायावती ने यहां से उम्मीदवार बदलते हुए श्याम सिंह यादव को अपना उम्मीदवार बनाया है। बताया जा रहा है कि श्याम सिंह दोपहर एक बजे नामांकन दाखिल करेंगे। इस बात की पुष्टि श्याम सिंह और बी एस पी के जोनल कोऑर्डिनेटर ने की है। बसपा से टिकट कटने के बाद श्रीकला रेड्डी के पति और जौनपुर के पूर्व सांसद Dhananjay Singh अपने घर पर करीबी लोगों की बैठक में शामिल हुए हैं। कुछ देर बाद लगातार ये बैठक चलती रहेगी। इस बैठक में ये तय होगा कि बसपा से टिकट कटने के बाद उनकी पत्नी निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी या नहीं। उनकी पत्नी श्रीकला ने चार दिन पहले ही बसपा से नामांकन दाखिल किया था। उम्मीदवार तय होने के बाद श्याम सिंह यादव ने कहा कि एक ज्योतिषी ने बताया था कि अगले सांसद आप ही होंगे। उन्होंने कहा कि बहन जी ने फोन करके चुनाव के लिए कहा। बता दें, श्याम सिंह यादव जौनपुर से सिटिंग सांसद भी हैं। जौनपुर में छठे चरण में पच्चीस मई को मतदान है। इस दिन पूर्वांचल की पांच सीटें लालगंज, आजमगढ़, जौनपुर, मछली शहर और भदोई में वोटिंग होगी। यूपी में जारी लोकसभा चुनाव के बीच उम्मीदवार के बदलने का सिलसिला लगातार जारी है। सपा और बसपा दोनों पार्टियां ये काम कर रही हैं। चार दिन पहले ही बसपा ने वाराणसी में अपना उम्मीदवार बदला था। बसपा ने दो मई को उम्मीदवार की बारहवीं लिस्ट जारी की थी। इस लिस्ट में वाराणसी से पीएम मोदी के खिलाफ दूसरी बार उम्मीदवार बदला गया। पहले अतहर जमाल लारी को टिकट दिया गया था। इसके बाद उनकी जगह सैयद नयाल अजी को प्रत्याशी बनाया गया। फिर न्याज की जगह फिर से लारी को उम्मीदवार बनाया गया। इससे पहले मायावती ने अमेठी से अपना उम्मीदवार बदल दिया था। मायावती ने यहां से पहले रवि प्रकाश मौर्य को टिकट दिया था, मगर चौबीस घंटे बाद ही उन्होंने यहां से नन्हे सिंह चौहान को उम्मीदवार घोषित कर दिया। तो यूपी चुनाव बड़ा दिलचस्प हो रखा है। लोकसभा में किसका टिकट कटता है, किसे टिकट मिल जाता है, कोई अनुमान नहीं लगा सकता। श्रीकला रेड्डी एक तय दावेदार बताई जा रही थी जो कि त्रिकोणीय मुकाबले में एक बड़ा पेंच साबित हो सकती थी बीजेपी के खिलाफ, लेकिन मायावती ने ऐन मौके पर उनका टिकट काट दिया। कहा जा रहा है कि बाहुबली एक इमेज होना भी मायावती को यह लग रहा था कि उससे डेंट पड़ेगा और इस वजह से मायावती ने धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला रेड्डी का टिकट काट दिया। लेकिन सवाल यह है कि क्या श्रीकला रेड्डी निर्दलीय चुनाव लड़कर इस त्रिकोणीय मुकाबले को चार लोगों के बीच का बना देंगी, बीजेपी, सपा, बसपा और श्रीकला रेड्डी? क्योंकि पहले से ही यह तय हो रखा था कि जौनपुर से धनंजय सिंह चुनाव लड़ेंगे। धनंजय सिंह जेल गए तो उनकी पत्नी को बसपा ने टिकट दिया, पत्नी को बसपा ने टिकट दिया, लेकिन कुछ ही दिनों बाद टिकट काटा और अब इस पर मीटिंग जारी है कि क्या श्रीकला रेड्डी चुनाव लड़ेंगी, निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी, और अगर ऐसा होता है तो मुकाबला बड़ा दिलचस्प हो जाएगा, क्योंकि कई ऐसे वोटर्स हैं जौनपुर के जो ये चाह रहे थे कि बसपा में नहीं बीजेपी में श्रीकला रेड्डी शामिल हो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और बसपा ने टिकट श्रीकला रेड्डी को दे दिया। इससे हुआ ये कि बीजेपी के जितने भी समर्थक हैं वो इस पशुपेश में पड़ गए कि वो बसपा को कैसे वोट देंगे, क्योंकि वो धनंजय सिंह को मानते भी हैं लेकिन बसपा को वोट नहीं दे सकते। अब अगर श्रीकला रेड्डी ने नामांकन अपना निर्दलीय तौर पर दाखिल किया तो ये बीजेपी, सपा और बसपा तीनों के लिए एक बहुत बड़ा झटका बताया जा रहा है। T V nine Uttar Pradesh, Uttarakhand.